इसके दो पत्ते रोज खा लीजिए, सारी उम्र बीमार नहीं पड़ोगे। सौ साल की उम्र में भी पच्चीस के दिखोगे, सैकड़ों बीमारियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अमरूद के पत्तों के बारे में, यानी guava leaves के बारे में। दोस्तों इतने लाजवाब बेनिफिट्स हैं जिनको ज़्यादातर लोग नहीं जानते हैं। दोस्तों वैसे तो अमरूद का पूरा पौधा हेल्थ बेनिफिट के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं अमरूद के पत्तों के बारे में। दोस्तों अगर आपको इन अमरूद के पत्तों के चमत्कारी बेनिफिट्स के बारे में पता चल गया तो आप अमरूद के पत्तों के दीवाने हो जाएंगे। इनको आप लगातार प्रयोग करना शुरू कर देंगे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम dr. satpal सिंह। हमारे इस हेल्थ से जुड़े प्रोग्राम dr healthadvice में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हमारे इस चैनल पर अपलोड होने वाली हर वीडियो को आपका बहुत प्यार मिल रहा है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बात करते हैं अमरूद के पत्तों के चमत्कारी हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों अमरूद के पत्तों में बहुत सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। अमरूद के पत्तों के ऊपर बहुत सारी रिसर्चेज हुई हैं। एनसीबीआई यानी national centre for biotechnology information ने हाल ही में एक खुलासा किया है कि अमरूद के पत्तों के अंदर antioxidant, anti inflammatory, antibiotic properties पाई जाती हैं और इनके साथ साथ अमरूद के अंदर पोटाशियम, विटामिन, विटामिन सी बहुत ज़्यादा पाया जाता है, फाइबर की बहुत प्रचुर मात्रा पाई जाती है। इनकी पत्तियों में पॉलीफिनॉल, कैरेटिनॉइड, फ्लेवोनॉइड और टैनिन नामक तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण अमरूद की पत्तियां बेहद प्रभावी ढंग से शरीर को बिना नुकसान पहुंचाए बड़ी-बड़ी बीमारियों को ठीक करने में सक्षम है। United State Department of Agriculture के अनुसार 100 ग्राम अमरूद के पत्तों के अंदर अड़सठ कैलोरी यानी 68 कैलोरी पाई जाती है और 8.92 ग्राम नेचुरल शुगर पाई जाती है। अमरूद के पत्तों की इन्हीं विशेषताओं के कारण जापान समेत कई देशों में अमरूद के पत्तों की चाय पीने का चलन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। चलिए बात करते हैं अमरूद के पत्तों के चमत्कारी हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। तो अमरूद के पत्तों को जो सबसे पहला जो बेनिफिट है दोस्तों वो है शुगर के लिए यानी डायबिटीज़ के लिए। तो एनसीबीआई की रिसर्च के अनुसार अमरूद के पत्तों में मौजूद लो ग्लाइकेमिक इंडेक्स यानी जीआई और फिलोनिक तत्व के कारण यह शरीर में बनने वाले शुगर यानी ग्लूकोज की अतिरिक्त मात्रा को कंट्रोल करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ ये प्री डायबिटिक केसेस में भी अमरूद के पत्तों का सेवन बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। फास्टिंग शुगर को कंट्रोल करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। ये तत्व सुक्रोज और माल्टोज को खून में अब्जॉर्ब होने से रोकते हैं और अमरूद के पत्तों में मौजूद ये तत्व कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में बदलने वाले एंजाइम अल्फा ग्लाइकोसाइड्स के कार्य को कम करते हैं। वहीं अमरूद के पत्तों में फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जिससे भोजन को पचने में अधिक समय लगता है और ऐसे में खाना ब्लड स्ट्रीम में जल्दी नहीं जाता है, जिससे शरीर में शुगर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। दोस्तों अगर आपको डायबिटीज़ यानी शुगर की प्रॉब्लम है तो आप लगातार अमरूद के पत्तों का सेवन कर सकते हैं और इनका बेनिफिट आप ले सकते हैं। दोस्तों अमरूद के पत्तों का जो अगला बेनिफिट है वो है कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करना।
दोस्तों, ये खराब कोलेस्ट्रॉल यानी एलडीएल को ये कम करता है और एचडीएल यानी जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको ये बढ़ाता है। उसके साथ साथ ये ट्रिग्लिसराइड को कम करने का काम करता है। दोस्तों, हमारे शरीर के अंदर ये जो दोनों कोलेस्ट्रॉल हैं यानी एलडीएल और ट्रिग्लिसराइड, ये दोनों जब इनकी मात्रा बढ़ती है तब हमारे ब्लड के अंदर क्लोट पैदा होना शुरू हो जाते हैं, यानी खून गाढ़ा होना शुरू हो जाता है और तब हमें हार्ट की दिक्कत आनी शुरू हो जाती है, यानी हार्ट अटैक का खतरा हमें बढ़ जाता है या फिर ब्रेन स्ट्रोक यानी पैरालिसिस वगैरह का खतरा हमें बढ़ जाता है। तो ऐसे में अगर लगातार आप अमरूद के पत्तों का सेवन करते हैं तब आपको ये खतरा नाम मात्र का रह जाता है। अगर आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो आपकी बहुत ज़्यादा कम होनी शुरू हो जाएंगी। तो खून गाढ़ा है तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको कहीं क्लोट जमे हुए हैं तब भी आपको अमरूद के पत्ते बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे। इसके साथ साथ कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने के साथ साथ ये हमारे हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। अगर किसी का हाई ब्लड प्रेशर रहता है तो अगर लगातार आप अमरूद के पत्तों का लगातार सेवन करते हैं तो आपका जो हाई ब्लड प्रेशर है वो कंट्रोल होना शुरू हो जाता है। अमरूद के पत्तों का अगला जो बेनिफिट है दोस्तों, अमरूद के पत्तों के अंदर हाइपोलिपिडेमिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिसके कारण यह लिपिड को बढ़ने से रोकता है, लिपिड को ये नियंत्रित करता है। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का अगला जो हेल्थ बेनिफिट है वो है दस्त और मरोड़ के लिए, यानी डायरिया के लिए। अगर आपको इस प्रकार की कोई भी समस्या है, आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है या डाइजेशन की कोई भी प्रॉब्लम है, तो ये उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, इसमें जो एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं उनके कारण ये हमारी इंटेस्टाइन को ठीक रखता है, हमारे जो डाइजेशन है उसको ठीक रखता है। साथ साथ अगर आपको गैस की प्रॉब्लम है तो ये उसको ठीक करेगा। अगर आपको आईबीएस की प्रॉब्लम है तो ये उसको भी कंट्रोल करने का काम करता है। आप बार बार टॉयलेट जाते हैं, आपको बार बार आँव पड़ती है, मरोड़ लगती है, तो ये अमरूद के पत्ते आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का जो अगला हेल्थ बेनिफिट है वो है पेट के कीड़ों के लिए। दोस्तों, अमरूद के पत्तों के अंदर एंटी हेलमिंथिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिसके कारण यह पेट के कीड़ों को मारने का काम करती है। अगर आपको पेट के कीड़ों की प्रॉब्लम है तब आप अमरूद के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का जो अगला बेनिफिट है वो है यौन दुर्बलता। पुरुषों के अंदर अगर यौन दुर्बलता है, पुरुषों में अगर वीर्य पतला है, वीर्य को गाढ़ा करते हैं, अगर स्पर्म काउंट लो हो रहा है तो ये स्पर्म काउंट को बढ़ाने का काम करते हैं। तो ये मैन इनफर्टिलिटी में जो अमरूद के पत्ते हैं उनका बहुत अच्छा बेनिफिट। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का अगला जो बेनिफिट है वो है ओबेसिटी के लिए, यानी मोटापे के लिए। अगर आप अपना वेट लॉस करना चाहते हैं तो अमरूद के पत्तों का सेवन कीजिए। जी हाँ, एनसीबीआई की रिपोर्ट के अनुसार अमरूद के पत्तों में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जिससे कि ये हमारे मेटाबॉलिज्म सिस्टम को बूस्ट कर देते हैं। और जैसे ही मेटाबॉलिज्म सिस्टम हमारा बूस्ट होता है तो हमारे शरीर के अंदर जो कैलोरी है वो तेज़ी के साथ बर्न होनी शुरू हो जाती है और हमारे शरीर की जो एक्स्ट्रा फैट है वो भी तेज़ी के साथ पिघलनी शुरू हो जाती है, कम होनी शुरू हो जाती है। अमरूद के पत्तों में बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जिससे भोजन के पचने में अधिक समय लगता है और ऐसे में खाना ब्लड स्ट्रीम में जल्दी नहीं जाता है, जिससे बॉडी में ग्लूकोज तेज़ी के साथ नहीं जाता है और जिसके कारण डायबिटीज़ नियंत्रण में रहती है और इसी प्रोसेस के कारण वेट लॉस करने में हमें बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। तो दोस्तों, अगर आप अपना वजन तेजी के साथ कम करना चाहते हैं तो अमरूद के पत्तों का सेवन कीजिए। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का अगला हेल्थ बेनिफिट है नज़ला, जुकाम, खांसी के लिए। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं दोस्तों, अमरूद के पत्ते एक दवाई का काम करते हैं। एनसीबीआई की रिपोर्ट के अनुसार अमरूद के पत्तों के अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटीहिस्टामिनिक प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। ये श्वसन तंत्र यानी हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उस पर अमरूद के पत्तों का बहुत ज़बरदस्त इफेक्ट है। तो दोस्तों, अगर आपको पुरानी खांसी है, खांसी आपकी ठीक नहीं हो रही है या किसी वायरस के चलते आपको अटैक हुआ है और उसके कारण आपको नाक से पानी छींके या गले में खराश हो रही है या फिर आपको अस्थमेटिक प्रॉब्लम है, तो इस प्रकार की कोई भी आपको प्रॉब्लम है या फिर मौसम बदलने के कारण आपको जो छींकें आ जाती हैं, नाक से पानी चलता है, गले में खराश होती है या फिर खांसी की आपको प्रॉब्लम रहती है, तो आप अमरूद के पत्तों का लगातार सेवन कीजिए। दोस्तों, अमरूद के पत्तों का अगला जो हेल्थ बेनिफिट है वो है ओरल हाइजीन के लिए, यानी कि मुंह के अंदर जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए अमरूद के पत्ते एक दवाई का काम करते हैं। अगर आपको मुंह में छालों की प्रॉब्लम है, अगर आपका मुंह अंदर से लाल हो रखा है या फिर आपको दांत में दर्द हो रही है, दांत से खून चल रही है, मसूड़ों में आपके दर्द हो रही है या फिर मसूड़ों से आपके पीव चलती है या फिर आपको मुंह से दुर्गंध आती है, मुंह से बास आती है, तो इन सभी प्रॉब्लम्स के लिए आप अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अमरूद के पत्तों के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबायोटिक और एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं, जिसके कारण ये सभी प्रकार की मुंह की जो अंदर की प्रॉब्लम्स हैं ये उनको ठीक करने का काम करते हैं। दोस्तों, अगला जो अमरूद के पत्तों का हेल्थ बेनिफिट है वो है अनीमिया यानी खून की कमी के लिए। और इसके साथ साथ अगर आपको डेंगू फीवर के चलते आपके प्लेटलेट्स कम हो गए हैं तो ये तेज़ी से प्लेटलेट्स को बढ़ाने का भी काम करते हैं। दोस्तों, अगला जो अमरूद के पत्तों का बेनिफिट है वो है फेस के लिए। तो अमरूद के पत्तों के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिसके कारण ये फेस पे होने वाले पिंपल्स, एक्नी, चेहरे पे जो कील मुहासे हो जाते हैं या फिर चेहरे पे झाइयाँ हो जाती हैं या फिर काले निशान हो जाते हैं या फिर हाइपर पिगमेंटेशन की जो प्रॉब्लम होती है, उसके लिए दोस्तों आपको इसका जो है लेप बनाना है और वो आपने लगाना है। आगे मैं बताऊंगा आपने किस प्रकार से इसका प्रयोग करना है। दोस्तों, अमरूद के पत्ते यानी guava leaves के अंदर इन सभी प्रॉपर्टीज़ के साथ साथ विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जिसके कारण ये हमारी इम्यूनिटी पावर यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है, जिसके कारण हम बीमार पड़ना बंद हो जाते हैं। दोस्तों, इन बीमारियों के अलावा अगर किसी को शरीर में घाव है, जख्म है, ठीक नहीं हो रहा है, तो अमरूद के पत्ते जो हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होंगे। अगर शरीर पे कहीं एलर्जी है या घाव है या एक्जिमा है, सोराइसिस है, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करती हैं। अमरूद के पत्तों के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जिसके कारण बॉडी के अंदर कहीं भी अगर सूजन आ गई है तो उसको कम करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ ये हमें कैंसर जैसी भयंकर बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। अगर किसी को कैंसर है तो अमरूद के पत्ते कैंसर की कोशिकाओं को कम करने का काम करते हैं। अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति भी अमरूद के पत्तों का लगातार सेवन करता है तो उस व्यक्ति को भविष्य में बीमारी होने के चांसेस ना के बराबर रहेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप अमरूद के पत्तों को इन सभी बीमारियों में किस प्रकार से इस्तेमाल करेंगे।
तो दोस्तों, आप इनको चार प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला जो है वो है लोकल एप्लीकेशन, यानी आप लेप के रूप में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने इसकी पत्तियों को लेना है, अच्छे से धो लेना है, उसके बाद इनको पीस लीजिए। पीसने के बाद इनका जो लेप तैयार होगा आप उसको अफेक्टेड एरिया, चाहे एक्ने है, पिंपल्स हैं, या आपको झाइयाँ हैं, डार्क सर्कल है, या फिर कहीं पे घाव हो गया है, तो कहीं भी आप अफेक्टेड एरिया पर लगाइए और इसको 15 से 20 मिनट लगा रहने दीजिए। उसके बाद आप सिंपल पानी से धो दीजिए। दोस्तों, दूसरा है ओरली प्रयोग। तो ओरली आप कैसे प्रयोग करेंगे? अगर आपको मुंह में छाले पड़ गए हैं, मुंह में कोई घाव हो गया है, या फिर आपको दांत में दर्द है, दांत से खून चल रहा है, या पायरिया की प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, 5-7 पत्ते लीजिए, आप एक गिलास पानी में डालकर उनको गर्म कर लीजिए और इनको अच्छे से गर्म कीजिए। और इनको जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो उसको उतार लीजिए। हल्का गर्म रहने पर आप इसमें चाहें तो हल्का सेंधा नमक, इसमें एक चुटकी सेंधा नमक की आप डाल लीजिए और इसकी आपने कुल्ली करनी है या गरारे करने हैं। अगर आपको गले में इन्फेक्शन है तो अच्छे से इसको गरारे कीजिए और मुंह में अच्छे से घुमाइए और फिर इसको आप थूक दीजिए। तीसरा, आप इनका प्रयोग कर सकते हैं ऐसे डायरेक्ट खाकर। तो आप दो पत्ते जो अभी अभी आए हैं, 5-7 दिन पहले जो पत्ते निकले हैं, उनको आपने लेना है। दो पत्ते लेकर उनको धो लीजिए और सुबह खाली पेट इनको चबाकर खा जाइए। चौथा, आप इसको चाय के रूप में यानी काढ़ा बनाकर आप इसका पी सकते हैं। इसके लिए आपने 4 से 5 अमरूद के पत्ते लेने हैं, इनको आप धो लीजिए और धोकर इनको थोड़ा मसल लीजिए। एक गिलास पानी में डालकर इनको उबालिए, अच्छे से उबालिए। जब ये पानी आधा रह जाए तब आपने इसको उतार लेना है और हल्का गर्म रहने पर इसको आप सुबह खाली पेट पी लीजिए। अगर आपको शुगर नहीं है यानी डायबिटीज़ अगर आपको नहीं है, तब आप इसमें एक चम्मच शहद का भी डालकर आप इसे पी सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस काढ़े को आप दिन में 2 बार भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको खांसी, नज़ला या पुराना नज़ला है और खांसी आपकी जा नहीं रही है तो एक प्रयोग आपको बता रहा हूँ। 4 से 5 अमरूद के पत्ते आपने लेने हैं, 4 से 5 आपने सफ़ेदे के पत्ते लेने हैं। दोनों को आपने हल्का मसल लेना है और मसलने के बाद एक गिलास पानी में आप इनको उबालिए। उबालने के बाद जब ये पानी आधा रह जाए तब इसको आप छान लीजिए, उतार लीजिए और इसको ठंडा होने पर यानी हल्का जब ये गर्म रह जाए तब इसमें एक चम्मच शहद का आपने डालना है और इसको आप पी लीजिए। खांसी के लिए एकदम जादू दवाई आपके पास ये तैयार हो जाएगी। दोस्तों, आजकल जो वायरस चल रहा है या फिर किसी को बदलते मौसम में नज़ला जुकाम होता है तो उसके लिए इतना रामबाण उपाय है, आप करना और फिर आप कमेंट में लिखना कि आपको कितना आराम हुआ है। दोस्तों, ये जो अमरूद के पत्तों की चाय है आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है और ये फ़ॉरेन में, जापान में तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो आप भी हमारे इंडिया में भी अब ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर होनी शुरू हो गई है। तो अगर आप भी इसका लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट मिलेंगे और मैं ये उम्मीद करता हूं कि आप आज से ही अमरूद के पत्तों की चाय पीना शुरू कर देंगे, अमरूद के पत्तों का सेवन करना शुरू कर देंगे ताकि आप ज़िंदगी में कभी बीमार ना हों। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।